Hello friends, welcome to my official YouTube channel. स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं जो आपका 2018 में 2018 में जो आपका CGPDTM का पेपर हुआ था 30 सितंबर 2018 को, उसका एक एनालिसिस करेंगे। क्योंकि ये बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेरी रहता है, ये पूछते हैं कितने स्टूडेंट ने रजिस्टर किया, कितने फॉर्म फिल किए गए हैं, कितने स्टूडेंट्स अपीयर हुए हैं, कितने शॉर्टलिस्ट हुए हैं मेंस एग्जाम के लिए, ताकि इससे आपको एक आइडिया लग सके कि कितना आपका कंपटीशन रहने वाला है। और अभी जो आपका एग्ज़ाम जिसकी आप तैयारी आप लोगों ने शुरू कर दी है, जो तीन सितंबर को आपका एग्ज़ाम है, तो उसका एक आपको एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ इतना इसका, इतने लोग इस एग्ज़ाम के लिए अपीयर होते हैं। लेकिन क्योंकि अब ये इसको ऑलरेडी हो चुका है चार साल पाँच साल, 2018 में पेपर हुआ था, उसके बाद अब हो रहा है 2023 में। उस टाइम पर लोग उतने अवेयर नहीं थे, जब अवेयर नहीं थे तब भी तिरसठ हज़ार लोगों ने फॉर्म भरा था। इस बार तो अच्छी खासे स्टूडेंट्स अवेयर हो चुके हैं इस एग्ज़ाम के बारे में, तो ऑब्वियस है कि मेरे हिसाब से अराउंड एक लाख से ज़्यादा लोग इस फॉर्म को फिल करेंगे। ठीक है, बाकी देखते हैं, पूरा इसका एक एनालिसिस करते हैं। डेटा जो हमारे पास है ऑफिशियल वेबसाइट पर भी अवेलेबल था, वो सारा डेटा है, यहाँ पर डिस्कस करेंगे। उसके अलावा एक दो क्वेरी आपकी हैं। पहली क्वेरी ये है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं मिल रहा, तो मैंने आपको बताया ऑलरेडी कि हमें दो से तीन दिन का टाइम दे दीजिए, हमारे सिस्टम से सारी फाइल्स डिलीट हो चुकी है, उसको रिकवर करने की कोशिश कर रहे हैं। अगर मिल जाता है पूरी कोशिश करेंगे कि आपको वो पेपर हम प्रोवाइड करा दें। अदरवाइज लास्ट टाइम क्या हुआ था 2018 में, जब आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ था, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जब स्टार्ट हुआ था तो CGPDTM की वेबसाइट थी cgpdtm recruitment dot in, जो कि इस टाइम पर अभी एक्सेसिबल नहीं है। वहाँ पर वो सारे के सारे previous year question paper upload कर दिए गए थे। तो होपफुली हम इंतज़ार करेंगे कि इस बार भी ऐसा ही हो, जब आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा तो वहाँ पर सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आपके प्रीलिम्स के भी और मेंस के भी वहाँ पर अपलोड कर दिए जाएंगे। लास्ट टाइम ऐसा हुआ था 2018 में, वहीं पर अपलोड किए गए थे, तो इस बार भी अपलोड किए जाएंगे। अगर किए जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। तो आप लोगों को इधर उधर अननेसेसरी अपना टाइम नहीं वेट वेस्ट करना पड़ेगा, बस वेट कर लीजिए छः सात दिन का, जब से आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है चौदह जुलाई से, उसके बाद होपफुली वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाएगा। और फिर भी नहीं होता है तो फिर हम कोशिश करेंगे कहीं ना कहीं से अरेंज करके आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दिलाएं। हाँ, अब प्रीलिम्स की अगर बात करते हैं, प्रीलिम्स का जो आपका क्वेश्चन पेपर है, previous year question paper P Y Q, ये हम ऑलरेडी शेयर कर चुके हैं 2018 वाला। ये आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाइए, टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। इसके अलावा इसका वीडियो भी अपलोड कर दिया गया है, पिछला वीडियो आप देख सकते हैं, ऊपर आई बटन पर क्लिक करके इस वीडियो को आप देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पर भी ये पीडीएफ अवेलेबल, आप वहां से जा करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो प्रीलिम्स का प्रीवियस ईयर पेपर अपलोड कर दिया गया है, 2015 का प्रीलिम्स का Cut Off, 2015 का प्रीलिम्स का Cut Off, 2018 का प्रीलिम्स का Cut Off, ये भी शेयर किया जा चुका है।
और 2015 का मेंस एग्ज़ाम का Cut Off ये भी शेयर किया जा चुका है, पिछले वीडियोस आप देख सकते हैं। बाकी इस वीडियो के लास्ट में भी मैं आपको एक बार उसका स्क्रीनशॉट शेयर कर दूंगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे क्या इसका हमारा कितना कंपटीशन रहने वाला है इस बार और क्या हम एक एक्सपेक्ट कर सकते हैं हमारा Cut Off कितना जाने वाला है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। उससे पहले हम आपको बता देते हैं कि हमारा CGPDTM का क्लासेस या हमारा कोर्स अवेलेबल है, आप हमारी वेबसाइट पर जा करके रजिस्टर कर सकते हैं। बहुत ही कम प्राइस रखा गया है, एकदम नॉमिनल प्राइस है, 799 इसका प्राइस रखा गया है। और इसमें हम आपको क्या-क्या चीज़ें प्रोवाइड कराएंगे, इसमें हम आपको quantitative aptitude, reasoning aptitude, English language, current affairs और स्टैटिक जीके और उसके साथ साथ इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, ये सारे के सारे हम आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कराएंगे। करंट अफेयर्स और स्टैटिक जीके के हम आपको पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड कराएंगे। बाकी सारे ये जो चार सब्जेक्ट्स हैं इसके हम आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। और यही आपका मेंस एग्ज़ाम का जो पेपर है, पेपर वन बोलिए या पेपर टू, मेंस एग्ज़ाम का जो आपका पेपर वन है, जो आपका सौ नंबर का आने वाला है, हंड्रेड वाला जो आपका सौ नंबर का आएगा, उसमें भी यही आपका पोर्शन आएगा। ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रीलिम्स में आपका पंद्रह नंबर का है, वहाँ पर आपका बीस नंबर का हो जाएगा, ठीक है ना। जीके यहाँ पर आपका तीस नंबर का है, वहाँ पर आपका बीस नंबर का हो जाएगा। तो आपको ये स्किप नहीं करना है, ये सारे के सारे सेक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स के लिए भी और मेंस के लिए भी। मेंस में आपका जो पेपर वन है, पेपर वन बोलिए या पेपर टू, पेपर वन जो आपका हंड्रेड मार्क्स का जो पेपर है, या तो वन बोलिए या टू जो आपका हंड्रेड मार्क्स का, उसमें भी आपके यही सारे सब्जेक्ट्स आएंगे। तो ये आपके लिए यूज़फुल रहेगा। और हम आपको इसमें वन फिफ्टी प्लस आवर्स का हमारे वीडियो लेक्चर्स रहेंगे, दो सौ से ज़्यादा हम आपको पीडीएफ नोट्स देंगे। पीडीएफ नोट्स हम आपको गूगल ड्राइव पे भी शेयर करेंगे ताकि आप उसका प्रिंट ले सकें। और हम आपको यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ भी प्रोवाइड कराएंगे, मतलब आपको कहीं नहीं जाना है, सारा कंटेंट आपको एक ही जगह मिल जाएगा। दो हज़ार से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको हम प्रोवाइड कराएंगे। वन ट्वेंटी डेज़ इसका वैलिडिटी रहेगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अदरवाइज़ आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, वहाँ से जा कर के रजिस्टर कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं क्या हमारे पास इंपॉर्टेंट डेटा है। देखिए ये CGPDTM का जब रिजल्ट डिक्लेयर किया गया था तब उस टाइम पर प्रीलिम्स का दो हज़ार अठारह, छब्बीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को जब रिज़ल्ट आया था तो रिज़ल्ट के साथ ही ये डेटा वहाँ पे दिया गया था। यहाँ पर आप देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर क्लियर लिखा हुआ है a total number of 63,216 16 were eligible for appearing in the prelim examination held on 30 September 2018, out of which 34,112 candidates appeared in the examination in 14 cities across India. तो टोटल 14 सिटीज़ में आपका एग्ज़ाम होता है, 14 सिटीज़ में ऑल ओवर इंडिया। और जो मेंस एग्ज़ाम होगा वो होपफुली आपकी चार सिटीज़ में होगा, दिल्ली, मुंबई और चेन्नई और कोलकाता। यहीं पर लास्ट टाइम भी हुआ था, इस बार चेंजेस होते नहीं होते, लेकिन लास्ट टाइम वहीं पर हुआ था, ठीक है। और इस बार जो आपका प्रीलिम्स होगा वो चौदह सिटीज़ में जहाँ पर भी होता है वहाँ पर होगा आपका। अब देखिए उस टाइम पर तिरसठ हज़ार दो सौ सोलह लोग एलिजिबल थे। अब इसका मतलब ये नहीं है कि इतने लोगों ने फॉर्म फॉर्म हो सकता है और भी लोगों ने भरा हो लेकिन उनका फॉर्म रिजेक्ट हो गया हो। इतने एलिजिबल थे, उसमें से कितने ने एग्ज़ाम दिया, चौंतीस हज़ार एक सौ बारह लोगों ने एग्ज़ाम दिया। और कितने कैंडिडेट बुलाए गए, दो हज़ार छः सौ पचास।
और उस टाइम पर शायद I think vacancies जो आई थी 222 या 223, एग्जैक्ट मुझे नहीं मालूम नंबर ऑफ फिगर्स कितना था, लेकिन शायद 222 वैकेंसीज थी 2018 में। तो इसका 12 टाइम्स, 12 गुना कैंडिडेट्स बुलाए गए थे। 2650 कैंडिडेट उस टाइम पर मेंस एग्ज़ाम के लिए शॉर्टलिस्ट किए गए थे। अब इस बार देखिए आप क्या है, इस बार बहुत सारे लोग अवेयर हो चुके हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स अवेयर हो चुके हैं इस एग्ज़ाम के बारे में। तो आप ये मान के चलिए कि 1 लाख से ज़्यादा लोग ये फॉर्म भरेंगे। 100% श्योर है कि इतने कैंडिडेट फॉर्म भरेंगे ही भरेंगे। अब अपीयर कितने होते हैं ये तो हमें बाद में पता चलेगा, ये तो बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है। हम नहीं बता सकते हैं कि 1 लाख में से 40,000 ही अपीयर करेंगे, ये हम नहीं बता सकते। लेकिन ये बता सकते हैं कि हाँ, जिस तरह का कंपटीशन है इस बार, इतना तो कैंडिडेट फॉर्म भरेगा ही भरेगा। अब इसमें उतना कंपटीशन नहीं होता जितना एसएससी बैंकिंग में होता है कि 20-20 लाख 50-50 लाख लोग फॉर्म भर रहे हैं रेलवे एग्जाम, वैसा नहीं है। लेकिन हाँ, एटलीस्ट 1 लाख से ज़्यादा लोग इस फॉर्म को भरेंगे, फिल करेंगे। और कितने कैंडिडेट अपीयर होते हैं ये हमें बाद में पता चल पाएगा, और उसके बाद कितने शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे ये भी जब रिजल्ट आएगा तब हमें पता चल पाएगा। लेकिन इस बार इतने लोग फॉर्म फिल करेंगे। और देखिए पिछली बार वैकेंसीज भी जस्ट हाफ थी, इस बार ज़्यादा हैं और ज़्यादा लोग फॉर्म फिल करेंगे। अब Cut Off की अगर हम बात करें कि आपका एक्सपेक्टेड Cut Off कितना जाएगा, तो आप ये मान के चलिए मोटा मोटा अगर हम आपको बताएं कि Cut Off कितना जा सकता है, ऐसा नहीं है कि 130 140 नंबर इतना Cut Off जाएगा, नहीं, ये तो कोई कैंडिडेट स्कोर कर लेता है इतना मैक्सिमम तो बात अलग है, अदरवाइज इतना Cut Off नहीं जाने वाला है। पहले हम Cut Off देख लेते हैं। यहाँ पर ये देखिए आपके सामने स्क्रीन पर है, ये 2015 का प्रीलिम्स का Cut Off है और ये 2018 का प्रीलिम्स का Cut Off है। इसके बाद ये मेंस का भी आपको Cut Off दिया गया है, 2015 एग्ज़ाम का मेंस एग्ज़ाम का Cut Off, ठीक है। अब देखिए हम बात करते हैं, देखिए यहाँ पर अगर हम Cut Off देखें ओवरऑल 2015 में, देखिए 150 में से ऑलमोस्ट मैक्सिमम अगर देखा जाए तो कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन का गया है 100 नंबर, कितने में से, 150 में से, ठीक है। 2018 में देखिए आप यहाँ पर देखिए अलग अलग कैटेगरी का है, अनरिजर्व कैटेगरी का आप Cut Off देखिए, किसी पोस्ट का 100 के ऊपर नहीं गया है, सबका 100 के नीचे। वो एक अलग चीज़ है, मैक्सिमम स्कोर किया किसी कैंडिडेट ने वो बात अलग है, लेकिन अगर हम इसी के बेसिस पे एक एनालिसिस करें तो हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बार भी Cut Off ऑलमोस्ट इतना ही रहेगा। ऐसा नहीं है कि बहुत सारे अब लोग अवेयर हो गए हैं, कंपटीशन बढ़ गया है तो Cut Off बहुत ज़्यादा हो जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। फिर भी हम मान के चलते हैं कि आपको अगर एक सेफ जोन में रहना है तो Cut Off हम एक टारगेट लेके चलते हैं 105 से लेके 110 नंबर।
ये एक सेफ स्कोर है। और मैं आपसे कोशिश करूंगा, मतलब गुजारिश करूंगा, इतना तो आप स्कोर करिए। इतना जब आप स्कोर करेंगे तो आप एक सेफ जोन में रहेंगे, आप मेंस एग्ज़ाम के लिए 200% शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे। इससे नीचे Cut Off रहता है तो बहुत अच्छी चीज़ है। देखिए एक आपको मैंने सेफ जोन बताया, मैं आपको बोल देता हूँ 80 रहेगा Cut Off, तो क्या होगा, उससे आपको फ़र्क ये पड़ेगा, आप कहेंगे अरे 80 तो जाएगा, छोड़ो क्या करते हैं, पढ़ लेंगे बाद में पढ़ लेंगे। नहीं, इसलिए मैंने आपको ये दिया है टारगेट कि जितना थोड़ा सा डिफिकल्ट टारगेट रहेगा तो आपको अचीव करने में भी अच्छा लगेगा और आप उसके लिए मेहनत भी उतनी करेंगे। ये एक जेन्युइन मैंने आपको Cut Off बताया है, आप इतनी मेहनत करिए, हो सकता है 95 चला जाए Cut Off, 94 चला जाए, क्योंकि अलग अलग पोस्ट है, सबके लिए इतना ही नहीं रहने वाला, सबके लिए अलग अलग रहने वाला, लेकिन इसके ऊपर नहीं जाने वाला, इसके नीचे ही Cut Off रहेगा। तो आप टारगेट लेके चलिए कि जो भी सेक्शन है एक प्रॉपर अपना एक टाइम टेबल बनाइए कि मुझे इत-, इतने टाइम तक ये पढ़ना है, इतने टाइम तक ये पढ़ना है। जो सेक्शन आपको ईजी लगता है, जैसे आपको रीजनिंग ईजी लगता है तो कोशिश करिए कि रीजनिंग में हम 30 में 30 स्कोर करें। चलिए 30 नहीं कर सकते हैं आप, 27 कर सकते हैं, 26 कर सकते हैं। जीके में आपको लगता है कि जीके में चलो करंट अफेयर्स अगर हमारा 20 नंबर 20 क्वेश्चन आ गए 15 से 20, तो हम करंट अफेयर्स इतनी तैयार करके जाएंगे कि एक भी क्वेश्चन हम स्किप ना करें। अगर 15 क्वेश्चन हमको करंट अफेयर्स के मिल गए तो हम 15 के 15 ही चिपका के आएंगे। तो कोशिश करिए इस तरह से पढ़िए, जितना ज़्यादा से ज़्यादा एक पॉजिटिव अप्रोच लेके पढ़िए, टाइम टेबल बना के पढ़िए और उतना हर एक सेक्शन को एक एक बराबर प्रॉपर टाइम दीजिए कि हम ये पढ़ के जाएंगे, ये मेरे लिए ईजी है, इसमें हम इतना स्कोर करेंगे, करेंगे मतलब करेंगे। तो आप टारगेट लेके चलिए कि हमें इतना ही स्कोर करना है 150 में से 105 से 110 के बीच में। और नेगेटिव मार्किंग लास्ट टाइम पर थी, इस बार होती है कि नहीं होती ये तो आगे पता चल जाएगा, होगी कि नहीं होगी। अगर नहीं होगी तो बहुत अच्छी बात है, तो, तो आप बाद में अटेम्प्ट कर सकते हैं सारे, और अगर होती है तो आपको संभल कर खेलना पड़ेगा। बाकी कोई और जानकारी चाहते हैं तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। किसी भी तरह का डेटा चाहिए, कुछ आपको पूछना है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और सारे के सारे जो भी आपके लिए यूज़फुल लिंक्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक्स दिए गए हैं। So thank you very much and thank you for watching.